चलिए फ्रेंड्स, आज हम दो आलू से बहुत ही Crispy और कुरकुरा नाश्ता बनाएँगे। तो ये बच्चों का तो बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Shyam Ka Zayka में। तो कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही आसानी से बन जाएगी। बिगनर भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो उसके लिए मैंने आलू को पहले उबाल लिया था, उसको ठंडा कर कर अब इसे हम छील लेते हैं। तो दोनों आलू को हम छील लेंगे। तो ये रेसिपी बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। बच्चों के आप लंच बॉक्स में भी इसको बनाकर दे सकते हैं। और आलू को छीलने के बाद मैंने ये छोटा ग्रेटर ले लिया है और इसको देखिए, इसको हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। अगर आप बड़ा ग्रेटर ले ले रहे हो तो उसमें जो बड़े छेद है उससे आप इसे ग्रेट ना करें, छोटे से ही करें, क्योंकि ये रेसिपी में अगर हम आलू को जितना हम बारीक करेंगे उतनी ही हमारी रेसिपी बढ़िया बनेगी। तो इसको देखिए, हमें अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है। तो लास्ट के जो ये पीस बचे हुए हैं इनको भी हमें ग्रेट कर लेना है। तो ये बिल्कुल बारीक आलू करने हैं, आप चाहे तो इसे हाथों से भी मैश कर सकते हैं। तो बस इनमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, इनको अच्छी तरह से आपको आलू को मैश कर लेना है। और उसके बाद ये देखिए, एक मैंने इसमें मीडियम साइज का प्याज काट लिया है, वो भी इसमें डाल दिया है। और साथ में ये धनिया पत्ता भी इसमें ऐड कर दिया है। और ये अदरक, एक अदरक के टुकड़े को बारीक कद्दूकस करके इसमें ऐड कर दिया है। और इसमें ये देखिए, दो हरी मिर्च को भी बारीक काट कर डाल दिया है। स्पाइसी आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और ये मैंने एक पीस पनीर का भी इसको अच्छी तरह से हाथों से मैश कर लिया है और इसको भी हमने इसमें डाल देना है। पनीर डालने से फ्रेंड इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और ये दो चम्मच मैंने ये इसमें सूजी डाली है। सूजी हम अब इसमें बाद में भी ऐड करेंगे। अभी ये देखिए, और इसमें कॉर्नफ्लोर को भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो एक चम्मच, बड़ा चम्मच इसमें कॉर्नफ्लोर भी डाल दिया है। कॉर्नफ्लोर डालने से फ्रेंड ये जो नाश्ता है ना बहुत ज़्यादा Crispy बनेगा और खाने में इसका स्वाद बहुत बढ़िया आएगा। तो ये नमक डाला है आधा चम्मच के करीब, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। और आधा चम्मच के करीब ही मैंने इसमें ये लाल मिर्च डाल दी है। और इसका अच्छा सा कलर देने के लिए इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। और साथ में आधा चम्मच के करीब ये धनिया पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया है। तो ये मसालों को आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये जीरा पाउडर डाल दिया है मैंने आधा चम्मच के करीब। और ये देखिए चिली फ्लेक्स लिए हैं एक चौथाई चम्मच, तो ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ओरिगेनो डाल दिया है एक चम्मच।
तो ये सारे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। आप मसालों को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग कोई और मसाला भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए इसमें हम इसे हम हाथों की हेल्प से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये जो मसाले हैं ना हाथों से अगर हम मिक्स करेंगे तो अच्छी तरह से आलू में ये मिक्स हो जाएंगे। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और इसमें देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें कुकिंग ऑयल भी डाल दिया है, आधा चम्मच के करीब, और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। तो अभी हम मिक्स करके देखते हैं, इसमें अभी और सूजी की आवश्यकता होगी तो वो भी हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये देखिए मिक्स करने के बाद मुझे ना ये लूज लग रहा है, तो इसमें ये मैंने एक बड़ा चम्मच के करीब और सूजी डाल दी है। एक चम्मच के करीब मैंने इसमें पहले डाली थी, तो टोटल दो चम्मच के करीब मैंने इसमें ये सूजी डाल दी है, क्योंकि आलू होते हैं थोड़े से इसमें मॉइस्चर होता है। अगर इसमें हम ये सूजी को ऐड करेंगे तो ये मॉइस्चर सारा सूजी सोख लेगी। और ये थोड़ा सा हमने इसमें कुकिंग ऑयल डाल दिया आधा चम्मच के करीब। और इसको देखिए अच्छी तरह से हमें मैश कर लेना है और इसको एक डो में बना लेना है। तो जैसे हम आटे का डो होता है इसी तरह का हमें ये देखिए तैयार करना है। तो बस इसी तरह का हमारा ये डो होना चाहिए, ना लूज होना चाहिए ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। अगर आपको लूज लगे तो जैसे मैंने सूजी को ऐड किया है ऐसे आप उसमें ऐड कर लें। और ये मैंने पाँच मिनट के लिए ढककर रख दिया था और उसके बाद ये पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब ये हमारा ये डो तैयार हो गया बनाने के लिए, बढ़िया सा Crispy सा नाश्ता बनाने के लिए। देखिए अब ये इसको हम दो पीस में कर लेते हैं फ्रेंड, और इसको अच्छी तरह से हम रोल कर लेंगे। तो इसको देखिए गोल गोल हम इसको रोल कर लेते हैं। और ये मैंने एक चकला ले लिया है और इस पर देखिए ऑयल से हम इसको थोड़ा सा ग्रीस कर लिया मैंने चकले को। और इसको देखिए बेलन की हेल्प से हम इसको थोड़ा थोड़ा सा फैला लेंगे। और ये देखिए इस तरह से हम इसको फैला लेते हैं। जो इसके कॉर्नर थोड़े से फट गए हैं इनको भी हम हाथों की हेल्प से इनको ठीक कर लेंगे। तो इनको हम जोड़ लेते हैं। तो इस तरह से अब ये देखिए हम हाथों से इसको ठीक कर लेते हैं और ये बिल्कुल कहीं से भी इसके कॉर्नर फटे नहीं होने चाहिए। तो चारों तरफ से इक्वल करके हम थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे जिससे ये स्मूथ सा हो जाएगा। और उसके बाद ये मैंने कटर ले लिया है और उस पर भी ऑयल से इसको ग्रीस कर लिया है। और इसको अब हम ऐसे शेप में काट लेंगे। अब अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप काट सकते हैं जो आप पसंद करते हो। अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप चाकू से भी काट सकते हैं। चाकू से भी ये बहुत ही आसानी से कट जाता है। तो इस तरह से देखिए सारे पीस हम निकाल लेते हैं। तो ऐसे पीस हमने ये निकाल लिए हैं। तो बाकी बचे हुए डो को भी मैंने देखिए ये ले लिया है और इसको भी हम देखिए इसी तरह से स्क्वेयर शेप में दे देते हैं। और उसके बाद भी इसकी भी हम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो इसकी, इसको भी हम अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी शेप में हम इसको काट लेते हैं। तो बीच में से इसी तरह से आप इसको कटर या चाकू की हेल्प से काट लीजिएगा। और ये देखिए बीच में से ऐसे काट लेते हैं तो ये हमारा भी, ये भी तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए सारे हमारे ये मैंने ये पीस काट लिए हैं और इसको अब करते हैं फ्राई। तो गैस के ऊपर मैंने ऑयल को पहले ही रख दिया था, जिससे ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अब गर्म ऑयल में हमें इसको डालना है। बिल्कुल तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, तो मीडियम गर्म में हम इसको डाल देंगे। और गैस को मैंने ये मीडियम रखा हुआ है, बिल्कुल तेज़ गैस आप ना करें, नहीं तो ये डालते ही एकदम सिक जाएंगे और फिर खाने में टेस्टी नहीं लगेंगे। तो आप इसको मीडियम गैस पर फ्राई कीजिएगा और कम गैस भी नहीं रखनी है आपको, नहीं तो जो ऑयल है वो आलू अब्जॉर्ब कर लेंगे अपने में और वो खाने में टेस्टी नहीं आएगा इसका, और ये Crispy नहीं बनेंगे। तो इनको आप मीडियम गैस पे ही, ही आप इसको फ्राई कीजिएगा। थोड़ा सा देखिए इसकी शेप आने के बाद हम इसको फोक की हेल्प से ऐसे पलट लेंगे। तो इसी तरह से उलटते पुलटते हुए हम इसको तैयार कर लेंगे। और ये देखिए इसको हम एक बार और पलट लेते हैं, थोड़ा सा और फ्राई हो जाएगा। तो इसी तरह से ये देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आया है और ये देखने में ही टेम्पटिंग लग रहे हैं। तब जब आप इसको बना के खाओगे तो आप सोचिएगा कितने बढ़िया ये लगेंगे। और आप इसे evening snacks में भी फ्रेंड बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को हल्की फुल्की भूख लगी है, आप तुरंत ही इसको घर के सामान से बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। और ये देखिए हमारे ये तैयार हो गए हैं, मैंने इसको निकाल लिया है। और ये दे अब जो बाकी बचा हुआ था हमारा उसको भी हम इसमें डाल लेते हैं और इसको भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये फ्राई करने के लिए गैस को आपको मीडियम ही रखना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो फ्रेंड आप बच्चों को इसको बच्चों को ना आप इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और जब चाहे आप इसका आपका मन हो तभी आप इसको बनाकर खा सकते हैं, breakfast में खाएं या evening snacks में। तो आपके घर में मेहमान आ जाए तो तुरंत ही आप इसको बनाकर दे सकते हैं। तो आपको बाहर से भी कोई चीज़ मंगवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर पे घर के सामान से ही आप इस स्नैक्स को बना लेंगे। तो ये देखिए हमारे ये सारे तैयार हो गए हैं। तो आप इसे टमाटो केचप से खाएं या धनिया की चटनी बनाएं, जिससे आपका मन हो। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरह की यूनिक सी और आसान सी रेसिपी दे, देखने के लिए आप हमारे चैनल पर आते रहिएगा और वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स से भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे इसी तरह की एक और आसान सी रेसिपी के साथ। Have a nice day friend, bye bye.